महान गणितगी वशिष्ट नारायंट सेह कानिधन 14 नवंबर 2019 को पटना के PMCH में हो गया नेकिन उन्हें के निदन के बाद भी सरकारी उपेक्षा का सामना करना पड़ा और अंबुलेंस के इंतिजार में काफी देर तक उनका शवब वहीं रखा गया वशिष्ट नारायंट सेह परिजणों के साथ पटना के कुलहरिया कॉम्पलेक्स के पास रहते थे उनकी तबियत आज सबह अचानक खराब हो गई बताया जा रहा है कि आज सबह सबह उनकी मुझ से खुन निकलने लगा जिसके बाद परिजण उन्हें तदकाल PMCH लेकर गए जहां डॉक्टर उन्हें प्रदगूशित कर दिया परिजणों का कहना है कि उनकी मृत्यों के दो घंटे तक उनकी लाश अस्पताल के बाहर ही पड़ी रही और पूरे दो घंटे के बाद आइंबुलेंस बुलवाई गई वतादे वशिष्ट नारायंट सेह पचले कई दि लिखने गए थे मुखी मंतरी निदीश कुमार उनके निधन पर शोग जदा चुके हैं बता दे वशिष्ट नारायंट सेह ने महान वैग्यानिक अलबर्ट आइंस्टाइन के साखपिक्षता के सद्धान्त को चुनौती दी थी उनके बारे में ये बात भी काफी मशूर है कि नासा में अपोलो की लॉंचिंग से पहले जब 31 कम्प्यूटर कुछ समय के लिए बंद हो गए तो कम्प्यूटर ठीक होने पर उनका और कम्प्यूटर का कैलकुलेशन एक जैसा ही रहा था उनकी ग्रेजुएशन की बात की जाये तो उन्होंने 1979 में कैलिफोनिया यूनिवरसिटी से पीएजडी की डिगरी हासिल की इसके बाद वो वाशिंटन यूनिवरसिटी में एसोसियेट प्रोफेसर बन गए वशिष्ट नारायन ने नासा में भी काम किया लेकिन वो 1971 में भारत लोट आए भारत लोटने के बाद उन्होंने नोकरी की और वो IIT कानपूर, IIT बंबई और ISI कॉलकता में नोकरी करते थी 1971 में उनकी शादी वंदनारानी से हो गई शादी के कदसे में बाद 1974 में उन्हीं मानसिक दौरे आने लगी 1975 में उन्मानसिक बिमारी सिजोफ्रेनिया से पीडित हो गए इस बिमारी के होने के बाद सुनते ही उनकी पतनी ने उनसे तलाक ले लिया कहा जाता है कि 1976 में इलाज और उनकी सारी जमदारी लेने को अमेरिका तयार था लेकिन परिजुनों का कहना है कि सरकार ने उन्हें अमेरिका नहीं जाने दिया और राजणीदी के तहट 1976 से 1987 तक राची के मेंटल हॉस्पिटल में भरती कराकर उनकी प्रतिभा को कुछल दिया गया सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस दे बेल आइकन फूर मोर अपडेट्स